हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega india में। आज जो हम लोगों ने Current affairs का सीरीज स्टार्ट किया है उस सीरीज में आज आगे बढ़ते हुए देखेंगे Practice Test नंबर 12। इससे पहले 1 से 11 तक ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है वर्ष 2020 में बिहार के किन दो राज्यपाल का निधन हो गया है? तो उनका नाम है देवानंद कुमार और लालजी टंडन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अभी तत्कालीन गवर्नर की बात करते हैं, राज्यपाल की बात करते हैं तो उनका नाम है फागू चौहान। नेक्स्ट है हमारा पीएम मोदी ने किस राज्य में आरोग्य वन का उद्घाटन किया है? तो आरोग्य वन का उद्घाटन किया है गुजरात में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B Gujarat. Gujarat से एक चीज और याद रखिएगा, भारतीय राज्यों में गुजरात में सर्वाधिक आर्द्र भूमि भी है। साथ ही साथ गुजरात से याद रखिएगा अभी जो रण उत्सव हुआ है और उगादी त्यौहार ये भी गुजरात में मनाया गया है। नेक्स्ट हमारा रेलवे सुरक्षा बल द्वारा यात्रा के दौरान महिला सुरक्षा के लिए शुरू की गई पहल कौन सी है? तो वो है मेरी सहेली। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए मेरी सहेली। एक रेलवे के द्वारा ऑपरेशन भी चलाया गया, उस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन थंडर। ऑपरेशन थंडर जो है वो रेलवे द्वारा आरक्षित टिकटों की कालाबाजारी रोकने हेतु शुरू की गई है। नेक्स्ट हमारा किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री मेसूद इल, इल्माज का निधन हो गया है? तो वो तुर्की के पूर्व प्रधानमंत्री थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी तुर्की। तुर्की की राजधानी है अंकारा। नेक्स्ट हमारा देश की पहली सी प्लेन सेवा का उद्घाटन निम्न में से किस राज्यों में किया गया? तो पहली सी प्लेन सेवा का उद्घाटन जो है वो गुजरात की साबरमती नदी से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट हमारा वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा रक्षा बजट 2020 में कितने राशि आवंटित की गई है? तो ये किया गया है 3.37 लाख करोड़। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। एक चीज और याद रखिएगा, रक्षा बजट में पिछले बजट से 6% की बढ़ोतरी भी की गई है। और अगर रक्षा के क्षेत्र में दी जाने वाली पेंशन को भी जोड़ दिया जाए तब जो टोटल जो टोटल बजट है वो है 4.7 लाख करोड़ रुपए का। नेक्स्ट हमारा कौन सी महिला फुटबॉलर दुनिया में सबसे ज्यादा गोल करने वाली खिलाड़ी बन गई है? तो उनका नाम है क्रिस्टीना सिनक्लेयर। नेक्स्ट है हमारा मार्च 2020 में माउंट मेरापे ज्वालामुखी में विस्फोट के कारण यह चर्चा में रहा, यह किस देश में स्थित है? तो यह इंडोनेशिया में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A Indonesia. Indonesia के राष्ट्रपति का नाम है जोको विडोडो। नेक्स्ट है हमारा जनवरी 2020 में किस देश ने दक्षिण एशिया क्षेत्र में पहली बार अपने देश के नागरिकों के लिए ई पासपोर्ट की सुविधा प्रारंभ की है? तो ऐसा करने वाला जो देश है वो है बांग्लादेश। बांग्लादेश की राजधानी है ढाका, करेंसी है टका। यहाँ के संसद को बोला जाता है जातीय संसद। यहाँ के राष्ट्रपति का नाम है अब्दुल हामिद और यहाँ के प्रधानमंत्री का नाम है शेख हसीना। नेक्स्ट है हमारा कि कारोबारी सुगमता सूचकांक यानी ease of doing business index 2020 के अनुसार कौन सा कथन गलत है? इसमें भारत का स्थान 63 है, ये बिल्कुल सही है। इसमें प्रथम स्थान न्यूजीलैंड को प्राप्त है, ये भी सही है। इस सूचकांक को विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया जाता है, ये गलत है क्योंकि ये सूचकांक को विश्व आर्थिक मंच नहीं विश्व बैंक के द्वारा जारी किया जाता है।
नेक्स्ट है हमारा कि पहली बार किस पहली नॉन इंग्लिश फिल्म को ऑस्कर 2020 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है? तो इस फिल्म का नाम है पैरासाइट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी। एक चीज और याद रखिएगा ऑस्कर 2020 से कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो पुरस्कार है वो जोकिन फेनिक्स को दिया गया है और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का जो पुरस्कार है वो रेनी जेलवेगर को दिया गया है। नेक्स्ट है हमारा भारत और बांग्लादेश के मध्य 3 फरवरी 2020 को किस नाम से संयुक्त सैन्य अभ्यास आरंभ हुआ है? तो उसका नाम है संप्रीति। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। एक चीज और याद रखिएगा भारत और बांग्लादेश से, भारत और बांग्लादेश के बीच एक बोंगो सागर अभ्यास भी होता है। अगर हम पैसेक्स की बात करते हैं तो पैसेक्स भारत अमेरिका के बीच, इंद्र फाइव जो है वो भारत और रूस के बीच और मित्र शक्ति जो है वो भारत और श्रीलंका के बीच होता है। नेक्स्ट हमारा कि सीएए का पूर्ण रूप क्या है? तो सीएए का पूर्ण रूप जो है वो है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है। एक साइड युद्ध अभ्यास दिए हुए हैं और दूसरे साइड देश के नाम दिए हुए हैं। पहला कह रहा है जायर अलबह, ये भारत और कतर के बीच, ये बिल्कुल सही है। दूसरा है टाइगर ट्रंप, भारत और अमेरिका के बीच, ये भी बिल्कुल सही है। फिर है तीसरा माइनेक्स, भारत और मालदीव के बीच, ये गलत है क्योंकि माइनेक्स जो है वो भारत और जापान के बीच होता है। भारत और मालदीव से याद रखिएगा एकुबेरियन जो है वो भारत और मालदीव के बीच होता है। फिर है समुद्र शक्ति भारत और इंडोनेशिया, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है हमारा कि बजट 2020-21 के अनुसार 5 लाख से साढ़े सात लाख की आय पर कितना टैक्स देना होगा। तो देखिए बजट में जो बजट 2020-21 है उसमें प्रावधान किया गया था कि 5 लाख तक कोई टैक्स नहीं होगा, 5 लाख से साढ़े सात लाख तक 10% टैक्स होगा, साढ़े सात से 10 लाख तक 15%, 10 लाख से साढ़े बारह लाख तक 20%, साढ़े बारह से 15 लाख तक 25% और 15 लाख से ऊपर अगर आपकी इनकम है तब 30% आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। नेक्स्ट हमारा यूपीआई सुविधा देने वाला देश का पहला दूरसंचार ऑपरेटर कौन बन गया है? तो ये बन गया है रिलायंस जियो। यूपीआई का मतलब होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। नेक्स्ट हमारा किस राज्य सरकार ने हाल ही, हाल ही में शिशु सुरक्षा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो ऐसा करने वाला जो राज्य है वो है असम। असम से याद रखिएगा, इससे एक क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, वो है अरुणोदय स्वर्ण योजना और अरुणोदय योजना। ये दोनों योजनाएं जो है वो असम सरकार के द्वारा चलाई जा रही हैं। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में शरद अरविंद बोबडे ने कौन से मुख्य न्यायाधीश के रूप में ग्रहण, शपथ ग्रहण किया है? तो ये किया है सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए अगर मुख्य न्यायाधीश पूछे तब शरद अरविंद बोबडे, महान्यायवादी पूछे तो के के वेणुगोपाल और सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया पूछे तब तुषार मेहता। नेक्स्ट हमारा किस राज्य सरकार ने सरकारी कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति की आयु 60 वर्ष से घटाकर अंठावन वर्ष कर दिया है? तो ऐसा करने वाला जो राज्य है वो है पंजाब। पंजाब के मुख्यमंत्री का नाम है कैप्टन अमरिंदर सिंह और यहाँ के गवर्नर का नाम है वीपी सिंह बदनौर। नेक्स्ट हमारा कि हाल ही में किस देश की संसद द्वारा पारित प्रस्ताव के अनुसार वहां के राष्ट्रपति 2036 तक अपने पद पर बने रहेंगे? तो ये हैं रूस के राष्ट्रपति जिनका नाम है व्लादिमीर पुतिन। रूस की राजधानी है मास्को और यहाँ की करेंसी है रूबल। नेक्स्ट हमारा विजय हजा-, हजारे ट्रॉफी 2019 का खिताब हाल ही में किस टीम ने जीता है? तो विजय हजारे ट्रॉफी जो है वो क्रिकेट से संबंधित है और ये जीता है कर्नाटक तमिलनाडु को हराकर। एक चीज़ और क्रिकेट से याद रखिएगा, रणजी ट्रॉफी जो कि सौराष्ट्र जीता है बंगाल को हराकर।
नेक्स्ट हमारा 20 दिसंबर 2020 को देश के किस पूर्व प्रधानमंत्री ने राज्यसभा के सदस्य के रूप में शपथ ग्रहण किया है? तो ये किया है किसने? एच डी देवगौड़ा ने। एच डी देवगौड़ा की अगर बात करते हैं तो ये उन्नीस सौ छियानवे से लेकर उन्नीस सौ संतानवे तक भारत के प्रधानमंत्री के रूप में कार्यरत थे और ये प्रधानमंत्री पद ग्रहण करते समय विधानसभा सदस्य थे। नेक्स्ट है हमारा जनगणना 2021 का आयोजन कितनी भाषाओं में किया जाएगा? तो जनगणना 2021 का जो आयोजन है वो 16 भाषाओं में किया जाएगा। नेक्स्ट हमारा इंडोनेशिया ने ईस्ट कालीमंतन प्रांत में अपनी नई राजधानी बनाने का निर्णय लिया है। यह निम्न में से किस द्वीप पर स्थित है? तो ये बोर्नियो द्वीप पर स्थित है। इससे पहले इंडोनेशिया की जो राजधानी थी वो थी जाकर्ता। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में विश्व के पहले टाइफाइड वैक्सीन को किस देश में लॉन्च किया गया है? तो विश्व के पहले टाइफाइड वैक्सीन को पाकिस्तान में लॉन्च किया गया है। तो इसका का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। पाकिस्तान की राजधानी है इस्लामाबाद। यहाँ के प्रधानमंत्री का नाम है इमरान खान और यहाँ के राष्ट्रपति का नाम है आरिफ अल्वी। नेक्स्ट हमारा हाल ही में जारी क्यूएस इंडिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2020 में किस संस्था ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो ये किया है आईआईटी मुंबई ने। नेक्स्ट है हमारा आईसीसी द्वारा हाल ही में बांग्लादेश के किस ऑलराउंडर क्रिकेट खिलाड़ी पर दो वर्षों का बैन लगा दिया गया है? तो ये लगाया है शकीब अल हसन पर। आईसीसी की अगर बात करते हैं तो आईसीसी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जिसकी स्थापना 1909 में, हेडक्वार्टर दुबई में और टोटल मेंबर कंट्री जो है वो है 104। नेक्स्ट है हमारा हाल ही में किस व्यक्ति को वर्ष 2019 के व्यास सम्मान के लिए चुना गया है? तो वर्ष 2019 के व्यास सम्मान के लिए नासिरा शर्मा को चुना गया है और उनकी जो एक उपन्यास है कागज के नाव, उनके लिए 2019 का एक सरस्वती सम्मान भी याद रखिएगा। 2019 का जो सरस्वती सम्मान है वो वासुदेव मोही को दिया गया है। नेक्स्ट हमारा हाल ही में भारत की पहली प्राइवेट ट्रेन तेजस एक्सप्रेस का संचालन किन दो शहरों के मध्य किया गया? तो ये किया गया लखनऊ और दिल्ली के बीच। नेक्स्ट हमारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूएनओ के मुख्यालय में कितने क्षमता वाले गांधी सोलर पार्क का उद्घाटन किया है? तो ये है 50 किलोवाट। यूएनओ की अगर बात करते हैं तो यूएनओ की स्थापना 1945 में, हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में, हेड का नाम है Antonio Guterres, total member country है एक सौ तिरानवे और एक सौ तिरानवे यानी कि जो अंतिम कंट्री मेंबर बना है वो है दक्षिणी सूडान। नेक्स्ट हमारा हाल ही में कितने सरकारी बैंकों के विलय की घोषणा की गई है? तो ये अब जो है वो 10 सार्वजनिक क्षेत्रों के बैंकों का जो है वो चार बड़े सार्वजनिक क्षेत्रों में विलय किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और अब जो सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों की संख्या बचेगी वो बचेगी 12। इसमें जो विलय हुआ है वो हुआ है इलाहाबाद बैंक का जो विलय है वो इंडियन बैंक में हुआ है, आंध्रा बैंक का विलय जो है वो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में हुआ है, ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का जो विलय है वो पंजाब नेशनल बैंक में, सिंडिकेट बैंक का विलय जो है वो केनरा बैंक में और विजया बैंक और देना बैंक का जो विलय है वो बैंक ऑफ बड़ौदा में किया गया है। नेक्स्ट हमारा फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो फीफा विश्व कप 2022 का जो आयोजन है वो कतर में किया जाएगा। एक चीज़ और याद रखिएगा, जो फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप है उसका आयोजन 2021 में भारत में किया जाएगा। नेक्स्ट हमारा मिस यूनिवर्स ऑस्ट्रेलिया 2020 किसने जीता है? तो उनका नाम है मारिया थटिल।
नेक्स्ट हमारा किस देश ने जलवायु परिवर्तन के खिलाफ फ्राइडेज फॉर फ्यूचर अभियान की शुरुआत की है? तो ऐसा करने वाला जो देश है वो है स्वीडन। स्वीडन की अगर बात करते हैं तो ये एक यूरोप का देश है जिसकी राजधानी है स्टॉकहोम। नेक्स्ट हमारा वर्तमान में भारत में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो वर्तमान में अगर बात करते हैं तो भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा कि Lal Bahadur Shastri politics and beyond पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं संदीप शास्त्री। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C Sandeep Shastri. अगर व्यक्ति विशेष के रूप में देखा जाए तो लाल बहादुर शास्त्री जो थे वो दूसरे प्रधानमंत्री थे और इनका जो टेन्योर था वो था उन्नीस सौ चौंसठ से लेकर उन्नीस सौ छियानवे तक, छियासठ तक। नेक्स्ट हमारा जून 2019 में सुर्खियों में रहा बांचा गांव भारत का पहला सौर किचन गांव घोषित हुआ है। इसका संबंध किस राज्य से है? तो ये है मध्य प्रदेश से। मध्य प्रदेश से एक चीज़ याद रखिएगा, मध्य प्रदेश जो है वो सोयाबीन, दाल, तांबा, हीरा और मैग्नीजियस का उत्पादन में भारत का सबसे अग्रणी राज्य है। नेक्स्ट हमारा 5G नेटवर्क लॉन्च करने वाला विश्व का पहला देश कौन बन गया? 5G का मतलब होता है जी यहाँ पे होता है जनरेशन, और इसको लॉन्च करने वाला जो पहला देश है वो है दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया की अगर बात करते हैं तो इसकी राजधानी है सियोल और करेंसी है वॉन। नेक्स्ट हमारा परिवायु पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अनुसार पिछले पाँच वर्षों में भारत के वन क्षेत्र में कितनी वृद्धि हुई है? तो भारत में एक प्रतिशत की वृद्धि हुई है। पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के मंत्री की अगर बात करते हैं तो उनका नाम है प्रकाश जावड़ेकर। नेक्स्ट हमारा किस राज्य में हिमालयन क्लाउड वेधशाला स्थापित किया गया है? तो ये किया गया उत्तराखंड में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A Uttarakhand. Uttarakhand से एक चीज याद रखिएगा, अभी उत्तराखंड में एक त्यौहार मनाया गया है, उसका नाम है फूल देई त्यौहार। नेक्स्ट हमारा किस राज्य सरकार द्वारा बाढ़ प्रबंधन के लिए बाढ़ एटलस लॉन्च किया गया है? तो बाढ़ एटलस की अगर बात करते हैं तो ये उड़ीसा सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री का नाम है नवीन पटनायक, यहाँ के गवर्नर का नाम है गणेशी लाल। अभी उड़ीसा में हाल ही में फोनी और तितली नामक तूफान भी आया है। नेक्स्ट हमारा किस राज्य सरकार द्वारा हर्बल रोड्स प्रोजेक्ट के तहत सड़क के दोनों ओर औषधीय पौधों का रोपण करने का निर्णय लिया गया है? तो ये लिया गया उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। उत्तर प्रदेश से एक चीज याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश जो है एक आयुष कवच ऐप और एक प्रवासी राहत मित्र ऐप भी लॉन्च किया है। नेक्स्ट हमारा किस देश ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने 1100 साल पुराने शिवलिंग की खोज की है? तो ऐसा करने वाला जो देश है वो है वियतनाम। वियतनाम में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने 1100 साल पुराने शिवलिंग की खोज की है। वियतनाम की कैपिटल है हनोई। नेक्स्ट हमारा सिविल सेवा के अधिकारियों ने कोरोना वायरस महामारी के विरुद्ध सरकारी सेवाओं को समर्थन देने के लिए किस पहल का शुभारंभ किया है? तो उसका नाम है करुणा पहल। ये करुणा ये है C A R U N A और इसका जो फुल फॉर्म होता है वो है civil services association reach to support natural disasters.
नेक्स्ट है हमारा फियर ऑफ गॉड पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो फियर ऑफ गॉड जो है वो बधान के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। नेक्स्ट है हमारा हाल ही में किस राज्य सरकार ने कॉफी विद सीएम कार्यक्रम की शुरुआत किया है? तो कॉफी विद सीएम कार्यक्रम का शुरुआत किया है गोवा सरकार ने। गोवा के मुख्यमंत्री का नाम है प्रमोद सावंत। नेक्स्ट है कि किस राज्य की प्रसिद्ध मूंगफली की कैंडी को मई 2020 में जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो ये किया गया है तमिलनाडु के। तमिलनाडु के और भी कुछ प्रोडक्ट्स हैं जिनको कि जीआई टैग प्रदान किया गया है, जैसे कि ईरोड हल्दी, तिरुभुवन सिल्क साड़ी, डिंडुगुल ताले, कंदानगी साड़ी, ये सब भी तमिलनाडु का है जिसको कि जीआई टैग प्रदान किया जा चुका है। नेक्स्ट हमारा आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2023 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा दक्षिण अफ्रीका में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ये जो है वो आठवां टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है। इससे पहले होगा सातवां टी ट्वेंटी महिला वर्ल्ड कप जो कि 2020 में ऑस्ट्रेलिया में खेला जाएगा। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में विश्व बैंक की नई मुख्य अर्थशास्त्री किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है कार, कारमेन रेन रेनहॉट को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। विश्व बैंक की अगर बात करते हैं तो इसकी स्थापना 1945 में, हेडक्वार्टर वाशिंगटन में, हेड है इनके डेविड मालपास और टोटल मेंबर कंट्री है 189। नेक्स्ट हमारा बजट 2020-21 के दौरान निर्भीक योजना की शुरुआत की गई है, जिसका उद्देश्य है, तो उसका उद्देश्य है निर्यात को बढ़ावा देना। बजट से कुछ और भी चीज़ें याद रखिएगा। इस बार जो बजट का थीम था वो था ईज ऑफ लिविंग। 2025 तक देश से टीबी समाप्त करने की बात कही गई है। रक्षा बजट में 6% की बढ़ोतरी की गई है। 5 लाख तक वार्षिक आय पर कोई कर का नहीं प्रावधान किया गया है। 2022 तक किसानों की आय दुगनी करने की बात कही गई है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से अगर कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.